हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का फिनोटॉक इन्वेस्टिंग में स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे Ruchi Soya FPO के बारे में और जानेंगे कि इसमें इन्वेस्टमेंट करना कितना सही है। Ruchi Soya FPO लाने का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो है कंपनी का एग्जिस्टिंग बोरोइंग्स को रीपेमेंट करना और इनको थोड़ा सा कैपिटल रिक्वायरमेंट है, पैसे की ज़रूरत है, इसलिए ये लोग एफपीओ लेके आ रहा है। तो अब हम लोग बात करेंगे Ruchi Soya FPO का डिटेल लाइक तो Ruchi Soya FPO 24 मार्च 2022 को खुला है और ये कल यानी 28 मार्च 2022 को बंद हो जाएगा। और इसका जो फेस वैल्यू है वो है दो रुपया पर इक्विटी शेयर। वहीं इस एफपीओ का जो प्राइस बैंड है वो 615 रुपया से 650 के बीच है। और ये एफपीओ जो है वो बीएसई और एनएसई पे दोनों पे लिस्ट होगा। वहीं जब ये एफपीओ आपको मिलेगा तो उसका जो अलॉटमेंट डेट है वो है 31 मार्च 2022। अगर 31 मार्च 2022 को आपको अलॉटमेंट मिल गया तो ठीक है, नहीं तो फिर रिफंड्स आपको चार अप्रैल 2022 को मिल जाएगा। वहीं आपका जो शेयर है वो 5 अप्रैल 2022 को क्रेडिट हो जाएगा। और इस एफपीओ या आईपीओ का जो लिस्टिंग डेट है वो है 6 अप्रैल 2022, यानी 6 अप्रैल से ये एफपीओ शेयर में आप खरीद या बिक्री कर सकते हैं, आपको क्रेडिट हो जाएगा एनएसई और बीएसई पे, एनएसई और बीएसई दोनों पे। वहीं Ruchi Soya FPO में आप मिनिमम एक लॉट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें कि आपको 21 शेयर मिलेंगे और उसके लिए आपको तेरह हज़ार छः सौ पचास रुपया पे करना होगा। और आप मैक्सिमम चौदह लॉट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें कि दो सौ चौरानवे शेयर मिलेंगे और इसके लिए आपको एक लाख इक्यानवे हज़ार सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। तो वहीं अब हम लोग बात करते हैं कि इस एफपीओ में इन्वेस्टमेंट करना सही है या गलत। तो जहाँ तक मेरा एनालिसिस है तो इस एफपीओ में मेरा एनालिसिस न्यूट्रल है, मतलब आप इन्वेस्ट कर सकते हैं या नहीं वो आप पे डिपेंड करता है, बट मेरा ओपिनियन न्यूट्रल है, मतलब मैं इन्वेस्ट नहीं करने जा रहा हूँ। आप लोग कृपया कमेंट में बताएँ कि आप इन्वेस्ट करने जा रहे हैं या नहीं। Thank you for watching, please subscribe the channel.